नमस्कार साथियों, संस्कार अकादिमी के यूटूब चैनल संस्कारी स्टडीज में एक बार फिर से स्वागत करें इछली क्लास में अपने बात करें थे प्रकर्ति भाव संधी की जो भी संधी के दूसरे नंबर का भेद था प्रकर्ति भाव संधी और उस प्रकर्ति भाव संधी के तीन भेदों के बारे में अपने बात की थे आज तीसरे भी बात करते हैं सबसे पहला तो था अपना अच्चसंदी नूसरा था प्रकरतिभाव संदी और तीसरा है आज हलसंगर का का आता है हलसंगर कि आप इसके कितने भेद में बहते हैं कि हल होता क्या है यहां से को हल में लिखा है और जब माहेश्वरी सुत्रों के अपन बात करते हैं तो वहाँ यह चलता है है यह बरट, लन, यमगणनम, फिर उसके बाद में सरसर और लास्ट में हल, तो यहां है से लेकर के और ले प्रियंत तक के बरणों पपने ग्रहन कर लिया, अर्था सारी वेंजन, स्वरों को छोड़ करके सारी वेंजन यहां आगे, इसलिए इसका नाम कहा रखा हल, इस हल संदी का दूसरा नाम होता है, वेंजन संदी, क्या होता है, वेंजन संदी, क्योंकि यहां हल में संपूर्ण वेंजन ही आते हैं, इसलिए इसको क्या कहेंगे, वेंजन संदी, चाई से हल संदी मानो, चाई से वेंजन संदी मानो, अब समस्या है कि हल संदी होती क्या है, तो आपन सीधा सीधा कह सकते हैं कि जहां पर जहां पर दो व्यांजन वर्म या एक व्यांजन तथा एक श्वर का मेल हो तथा उससे कोई विकारुत पर नहों उसे ही प्या कहते हैं व्यांजन संधी कहा जाता है इसे कहा जाता है जहां पर या तो दो व्यांजन आपस में मिले और या फिर एक व्यांजन और एक श्वर आपस में मिले तो निश्चित रूप से उसे क्या कहेंगे व्यांजन संधी कहेंगे अब यहां समस्या होती है कि प्लस से पहले और बाद में व्यांजन होगे या फिर एक स्वर का अच्छेसंदी हो जाई थी ठीक है अब इसके भेदों के बारे में बात करते हैं मुख्य रूप से तो इसके जो टेंट लेवल तक होता है या अपन कहें कि जो रिट लेवल होता है इसके मुख्य रूप से तो पांचे ही भेद गाब में आते हैं वैसे इसके मूल रूप से भेद होते हैं 12, 13, 14 तक किदने तक है 12 या फिर 13 भेद लगवग इसके होते हैं अब इनको अपर तीन भागों में भिवक्त करते हैं इन भेदों को बेलजन संदी के भेदों को कितने भागों में तीन भागों में एक होता है सबसे पहले ये वाला पार्ट फिर होता है ये वाला पार्ट फिर होता है ये वाला ठीक है यहाँ देख लेते हैं एक बार यहाँ पर दो नाम लिखता होंगा है इस्चुत्वसंदी पिर दूसरा है इस्चुत्वसंदी यहां एक इस्चुत्वसंदी, एक इस्चुत्वसंदी फिर आगे रिक्ता हूं है जशत्व संधी, पितर्व संधी, अनुश्वार संधी, फिर है यहाँ पर जशत्व, चर्त्व और अनुश्वार मूल रूप से तो यही संधिया काम में आती है, अपने रीड लेवल में, लेकिन थोड़ा सा नॉलेज के लिए बता दूँ आपको, कि थोड़ी सी संधिया आगे भी है, इसके और भी भेद है, उनका भी बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पर जब भी अपन बात करते हैं, यह हो संधिय के बात में हैं, अपने पास है, अनुश्वार परशावन संधिया, अनुश्वार परशावन संधिया, फिर यहाँ लेखते हैं, पूर्व शावन फिर यहाँ लेखते हैं, पालशावन संधिया, फिर लेखते हैं, शत्तवा संधिया फिर यहाँ लेखते हैं, अपने भी अपने, संदी, ऐसे मानों ये विशिस यहां रखा गया है, इस्टोत्व संदी, इस्टोत्व संदी, जसत्व संदी, चारत्व संदी, अनुश्वार संदी, ये तो मूल रूप से आपको ध्यान में रखना ही रखना है, यहां तक है काम की तो बाकी की तो ऐसे वो अपर लेवल के हो ज ज्याने रखना है कि जो मूल की पांच संधियां है बस इसी का ध्याने रखना है फिर यहां पर यहां अनुश्वार परसावन के साथ इकोर होता है अपने अनुनासिक संधी यहां होता है साथ नमबर पर यह हो गया आठ नो दर से पर यह क्यारा गम उड़ा गम संधी हो गई अपने पासे फिर कुक तुका गम संधीर यह और होता है थोड़ा सा के फिर एक होती है तुका गम संधी उन्सी तूच आगम करें उसी के नाम से ये संधियां पर चलित हो गई है अब यहाँ ध्यान रखना है इस्टूत्व संदी इस्टूत्व संदी जस्ट्व चार्त्व अनुश्वार अनुश्वार पर्शावण अनुनासिके पूर्वशावण पर्शावण छत्व संदी गमुडागम संदी और तुकागम संदी यहाँ यह जो दो संदिया है इनको नाम रखा गया है योग विशिष्ट संदि योग विशिष्ट संदि योग विशिष्ट संदि इस चीज़ का आप लोगों को ज्यान रखना है योग विशिष्ट यहाँ के वले इन दो को कहा गया है क्योंकि यहाँ वेंजनों का योग होत अब जब यह संदी पढ़ेंगे उसके बारे में अपन देखेंगे कि यहां पर योग किस प्रकार से होता है अब पहली बात तो यही है कि जब भी मैं किसकी बात करूं हाल संदी के बात करूं या व्यंजन संदी के बात करूं तो आपके दिमार में तुरंथ यह वाले सारे भे बस यही चीज आप लोगों को ध्याने रखना है कि कम से कम इनका नाम तो पता होना चाहिए अब जैसे ही अपने को नाम का पता होगा तो धीरे-धीरे क्या होगा इनके जो इनसे समन्दी जो सुत्र हैं वो भी अपने आप यादे रहने लग जाएंगे बस ये वाली बात आप लोगों को ध्याने रखना ही रखना है यहाँ पर एक बार ओर देखो इस्टुत्व संदी इस्टुत्व संदी जसत्व संदी चात्व संदी अनुश्वार संदी अनुश्वार परशवन संदी अनुनासिक संदी पूरुशावन संदी परशवन संदी छत्व संदी गमडागम संदी, तुकागम संदी, ठीक है? यह नाम तो आपको ध्यान रखने ही रखने हैं, अब विशतार से एक-एक उपड़ेंगे अपने ध्यान रखना है इस बात का, पहले वाली दो का नाम रखा गया है योग विशिष. क्या रखा गया है? योग विशिष. क्योंकि यहाँ वें जंजल संदी का, कुन सा, इस्चुत्व संदी, कुन सा, इस्चुत्व संदी के सुत्र के बारे में देखते हैं, क्या या, सुत्र कहता है इस्तो रिष्चू के योग में इस्तो इस्चूना इस्चू हुशात ये कह रहा है हिंदी ही बता देता हूँ आपको इस्टो तथा इस्टू के योग में मैंने कहा ता योग विशिस्ट है इसलिए यहां आ गया योग में इस्टू के योग में हमेशा क्या होवें इस्टू होवें चलो छोटी सी परिवासा है आप कहो कि ये तो सही है कि इस्तो और इस्चू का योग करें तो इस्चू ही होगे लेकिन इस्टो और इस्चू होता क्या है फिर वो ही बात मैंने कहा था कि संस्क्रित पढ़ना है तो कप्का और आई जो होता है के वोल ज्यादा तर वो ही चलता है यहाँ इस्टो हो गया यहाँ इस्टो हो गया चलो यहीं इस्तो का तात्वर यह होता है, आप खुदी ही देखो, से, ते, थ, द, ध, ध, न, इस्तो का मतलब क्या होता है, से और ते वर, फिर वो कह रहा है, दूसरे बाला इस्चू, किस-किस का योग हो, एक इस्तो और एक इस्चू को जोड़े जैसे, ऐसे कहते हैं, एक प्लस दो बर बर कितना होगा, तीन, दो प्लस एक बराबर कितना होगा, तीन, तो यह वारी ध्यान रगना, चाहिए इस्तो और इस्चू और चाहिए इस्चू और इस्चू और इस्चू होगा, तो हमेशा जब भी आपस में जोड़ेंगे, तो क्या होगा, इस्चू ही होगा, देखते ह जह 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 इन बस यही ध्यान रखना है इसका नाम रखाता क्या योग विशिस्ट क्या रखाता योग विशिस्ट अब योग विशिस्ट ही है तो इनका योग भी करना है जब पी से और से को अपन जोडेंगे जब पी से और से को अपन जोडेंगे तो जोड में क्या मिलेगा अपने को से मिलेगा क्या मिलेगा से और ये कह रहा योग में हमेशा इस्चू होवें अब इस्चू किसको होवें इस्चो को इस्चो होवें इस्चो को इस्चू हो जाएं अब तै और चे को जोड़ेंगे तो क्या होगा चे मिलेगा ठे और छे को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा ठे छे मिलेगा ठे और जे को मिलेगे तो जे मिलेगा ठे और जे को मिलेगा तो जे मिलेगा ने और ये को जोड़ेंगे तो ये मिलेगा यह वारी बात देहां रखना है आपको कि जब इनका योग हो जब इनका योग हो तो हमेशा योग में क्या सै उर्चवरग ही बचेगा देखते हैं कैसे सीदी सी बात है जैसे गुदारण है रामस खल से चिनोती क्या देखना है अपने को सर्ट के मताबिक एक तरफ इस्टो होना चीए एक तरफ इस्चु होना चीए यहां रामस में से है जो किसका है इस्चु का और यहां चे है वो किसका है इस्चु का तो सर्ट तो अपनी पूरी हो गई कि संदी तो इस्चु होगी अब यहां देखना है कि से के योग में क्या आ रहा है से के योग में कुन सा ये वाला से है और ये वाला से है तो यहां बदल देंगे अपन ये रामस और ये पलस चिनोती और सब को जोड़ेंगे तो क्या होगा रामस चिनोती रामस चिनोती बस ये वाली वाद ध्यान रखना है आपको कि ये टेबिल थोड़ी सी याद रखनी है कि इनका जब भी योग करते हैं तो इस टेबिल के मद्धिन से ही कारिय किया जाता है जब भी जोड़ते हैं दिन को जैसे मालो सिवस पलस चै सिवस पलस चै अब यहां करना क्या है यहां इस्टो और यहां इस्टो तो बदलना कि इसको है इस्टो को बदलना इस्टो जैसा है वैसा ही रहेगा योग होने के लिए बदलने के लिए योग का होना ज़रूरी है योग के लिए इस्टो होना जाएगी यहाँ जब भी अपने सेइग करेंगे तो शेखों क्या तानलबे होगा, अब तानलबे होगा तो क्या बनेगा, सिवास्चार, क्या बनेगा, सिवास्चार यह वाली बात धाने रखना है आपको, जैसे मन neurot, पूरुधारन है अपने पासे, सत प्लसे जन्ना है अब क्या देखना है आपको यहाँ पर सत्य प्लस जन्ना है बस इतना सा ध्यान रखना है और यह रहा ध्यान रखना है कि यह जब परवर्थी तीसरा और चोता हो तो तीसरा मान करके कारिया होता हो पहला और दूसरा हो तो पहला मान करके कारिया होता है यहाँ पर में कुन सा है यह तीसरा वर्ण है और तीसरा वर्ण है तो यहाँ इसको भी तीसरा मान करके ही कारी करेंगे और तो सद का मान करके सद मान करके कारी करेंगे और दे के योग में क्या होता है जै होता है और यह बने गया सद जाना है क्या मनेगा सज्जन ज्यान रखना इस तैव और दे का डिसीजन करने के लिए परवर्थी अंक बहुत मैं तो पूर्ण होता है बवाणे यहाँ पर इतना ही देखना है तीसरा छोता पांच वा है तो इसको तीसरा मानेंगे यहाँ पर पहला दूसरा है तो इसको पहला मान के काम करेंगे हो कोई सा भी उससे कोई फर्ण नहीं जैसे मानलो अपने पास है तद प्लस चैए तद प्लस है यहाँ देखे योग में क्या है आप खुद ही देखो जै है और जै है तो क्या होगा यहाँ पर है लेकिन यहां देखेंगे अपन कौन सा बर्ण है यहां प्रपर्थम बर्ण है तो इसको भी कौन सा मानेंगे पहला वाला मान करके ही काम करेंगे और पहला मानेंगे तो यह तत होता है और तत की जगे क्या होगा चैर और यह रूप बनेगा तच क्या बनेगा तच फिर जैसे मालो सत प्लस छात्र है सत प्लस है छात्र है अब इसको पहला ही मान की काम करेंगे और तैक को क्या करेंगे चेक करेंगे चेक करते ही क्या होगा सत छात्र है क्या होगा सत छात्र है क्या होगा सत छात्र है क्योंकि यहां पहला दूसरा ही तो है इस और यहां पर मेंने नेये और यह उर्एके यह नही तो जो हो सकता है और यहां पर मिने नए और यह की योग में क्या लिखा था यह बनाया था यह बनाते ही इस्तिती होगी यह प्र II am और फिर जब यह ऐसे वाली condition होगी तो यह अर यह संयुक्त होता है सिंग तो बन होता है और रूप बनेगा यग्या है क्या बनेगा यग्या है ध्याने रखना है इस बात का जैसे मानो सारगिन प्लस जाया है यहां ने है और ने की योग में क्या करना है यह करना है बस वो कुछ नहीं करना और यह करते ही क्या होगा सारगिंज जाया है क्या होगा सारगिंज जाया है जैसे राज प्लस नै राज प्लस नै और नै होगा तो बस वो ही ध्यान रखना है इसको यह करतेंगे और यह करतेंगे खिर सहीं तो बनेगा उससे हीं बनते ही क्या होगा राज्या है क्या होगा राग दिया है ये तो था साधार नहीं सीधा सा था इस्तो इस्चु नास्चु इस्तो और इस्चु के योग में हमें सा क्या होवे इस्चु होवे एक इसमें अपवाद और चलता है छोटा सा उसको देखने जरा सा कोई बड़ी बात नहीं है उस अपवाद का नाम है साथ क्या है साथ बस यही ध्याने रखना है साथ कह रहा है सेंके बाद यदी तैवर्ग आये तो इस तो इस तो नहीं होगा क्या कह रहा है अगर से तालब ये से के बाद में अगर तैवर्ग आ गया ना तो इस तो को इस तो नहीं होगा जैसे मालो विश प्लस नेह है यहां सर्थ तो है कि ये तो रहाईश चूर ये रहाईश तो बदलना चाहिए ना लेकिन नहीं ही बदलेगा क्योंकि सर्थ क्या करें ये सेके बाद में अगर तैवर्ग हुआ तो अगर नहीं ही बदलेगा तो जैसा है वैसे की वैसे ही रहेगा जैसे मालो जस प्लस त्वम यहां यह रहा इस चू यह रहा इस तो लेकिन यह से के बाद में है तो जैसा है वैसे की वैसे ही रहेगा जस त्वम जैसा रहेगा जस त्वम बस यही चीजे ध्यान रखना है आपको कि यह थोड़ा सा किस्ता पेले नहीं हो जैसे मान लो आस प्लस नित्यम यहां करना क्या है अपने को सीधा सीधा देखना है आस प्लस नित्यम में कि पूरू में क्या है से है और उसके बाद में क्या है तबर्ग है ऐसे वाली करडिशन में अपन क्या करेंगे इसको बदलेंगे नहीं जैसा है वैसे की वैसे ही रहेगा तो ये रहा आपना आशनित्याम क्या रहा आशनित्याम बस यही चीज जहाने रखना है आपको कि इस्टो इस्चु ना इस्चु कह रहा इस्टो और इस्चु की योग में सब हमेशा इस्टू होएं और यहां साथ कह रहा है कि अगर ऐसे वाली कंडिशन हुई तो अपने को कुछ नहीं करना है नेक्स्ट बात करेंगे आगे की क्लास में धन्यवाद